हलो फ्रेंज वेल काम एगें मैं एक तरीक आपको बताएंगे एक ट्रिक बताएंगे जिससे आपका गारी का माइलेज भी सेम रहेगा और गारी कुलिंग भी रहेगा तो यह आपको पता नहीं होगा क्योंकि अभी अभी मैंने इसको नोटिश किया है जै कैसे हम गारी को कुल रख सकते हैं विदाउट ऑपरेटिंग एसी एसी के बिना गारी को कैसे हम कुल रखेंगे तो उसका तरीका आपको हम अभी बताएंगे आप देखते रहेगे आप देखिए मेरा जो गारी का एसी है एसी ओफ है ठीक है विंडो भी सब बंध है जितने सारी खिर्की है सब बंध है आप देख सकते हैं आप हमने गारी को कैसे इसको हम ठंडा करेंगे तो एसी भी नहीं चलाएंगे लेकिन गारी भी कूल होगा बहुत अच्छे से कूल होगा अब देखिए कब जब भी हम इसका उन्शिल का वाशर आउन करते हैं तो जो वाटर निकलता है इसके बद आप देखिए इसे जो भेन से ठंडा ठंडा हावा निकल रही है क्यों होता है यह हमको पता नहीं है इसका मेकानिजम भी हमने हमको समझ भी नहीं आ रही है देखिए इसका जो सार्कुलेटिंग नौब है वो अन है आप इसको आप कर देता हूँ जब ही हम उन्शिल का वाटर को स्पे करेंगे तब ही यह जो है ओन हो जाता है आप देखिए सकसे के आप देखिए और भेन से ठंडा ठंडा हावा निकल रही है तो इस तरह से आप एसी अन नहीं करने से भी ठंडा हावा पास सकते हैं आप देखिए बाहर का टेंपरेचर है 35 डिकी सेल्सियस लेकिन अंदर बहुत सरी बहुत ही है ठंडा ठंडा हावा आ रही है क्यों आ रहे है आपको पता है तो आप ज़रूर इसको एक्स्परेंट करना मैं गारिया भी चल रही है वीडियो भी बना रही हूँ फिर से करता हूँ देखिए मैं इसको उन्शील वाशर को ऐसे अन कर रहा हूँ इसे ऐसे अन कर रहा हूँ अन करने के बाद जो वाटर निकल रही है तब यहाँ से ठंडा ठंडा हावा चारो जितने सारी भेंड है सबी भेंड से ठंडा हावा निकल रही है मानो यह जो किस तरह काम कर रही है मतलब कुलर का तरह काम कर रही है एसी भी नहीं आउन है एसी ओन नहीं है लेकिन ठंडा हाँ आ रहा है तो कभी भी आप इस तरह से माइलेज आप देखिए माइलेज भी शोग कराई है 23.7 आप तो इस तरह से आप गाली को ठंडा रख सकते हैं कभी भी वाशर को ऐसे वाटर स्पे करेंगे तब क्या होगा भेंस से ठंडा हाँ निकल रहे निकलेगा यह जो ठंडा हाँ निकल रहे बहुत ही ठंडा है मालूम होता है यह AC on है क्यों AC on नहीं है तो क्यों ठंडा इतना ठंडा हाँ निकल रही है आपको पता है तो आप जुरूर हमको बताना इसका मेकानिजम क्या है वह हमको मतलब बेरी इंटरेस्टिंग है क्यों इससे कोल्ड यार निकल रही है इतने ठंडा जैसे भी इतना थंडा नहीं होता है ठीक है तो जब ही अंदर का हावा ऐसे गरम हो जाए तो क्या करना है थोड़ा इसमें स्प्रे करना है कैसे स्प्रे करेंगे ऐसे स्प्रे करेंगे तब थंडा थंडा हावा निकलेगा तो यह ट्रीक अच्छा लगे तो जोरू लाइक श्यार एंड कमेंट करना ठीक है आपको कैसे लागा आभी स्प्रे करेंगे ओ थंडा हावा निकलेगा वाशर से कभी भी स्प् आपको वीडियो अच्छा लागा, इन्फरमेशन अच्छा लागा, तो जरू लाइक, श्यार एंद सब्सक्राब करना, थैंक यू